ये है सैंतीस हजार का Tab S9 FE और ये है साढ़े अठारह हजार का Keyboard Cover और ये दोनों ही मुझे सिर्फ तीस हजार के मिल गए। वैसे ये Keyboard Cover सैमसंग की वेबसाइट पर डिस्काउंट लगाकर लगभग ग्यारह से बारह हजार में मिल जाता है और ये टैब चार हजार के बैंक ऑफर के साथ लगभग तैंतीस हजार का मिल जाता है। और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो उन लोगों को ये आइडिया भी होगा कि मैंने किस दिन इस टैब को ऑर्डर किया था और कैसे मुझे ये दोनों मिलाकर लगभग तीस हजार में ही मिल गए। और आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए, सारे ही पॉइंट्स मैं डिटेल में क्लियर करती हूँ। इस टैब का मैंने वाईफाई मॉडल लिया है जिसमें सिक्स जीबी रैम है और वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज, जिसे कि माइक्रो एसडी कार्ड के साथ वन टीबी तक बढ़ा सकते हैं। बॉक्स एकदम सिंपल और क्लियर है, ऊपर ही क्लियर दिख जाता है कि टैब के साथ हमें एस पेन भी बॉक्स में ही मिल जाएगा। बॉक्स को मैं ओपन कर लेती हूँ। टैब के साथ सैमसंग का ये एस पेन, टैब मेरा सिल्वर कलर में है तो ये एस पेन भी मैचिंग कलर का ही है। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी लग रही है। यहाँ एक साइड से ये फ्लैट है जो कि टैब से मैग्नेटिकली अटैच करने के लिए किया गया है और ये सैमसंग के एस पेन का बटन। बॉक्स में type C to type C charging cable है और इस टैब को 45 वॉट के अडेप्टर से चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ इजेक्शन टूल है जो कि माइक्रो एसडी कार्ड यूज करने के काम आएगा। बाकी वही कुछ मैनुअल्स जिन्हें कोई नहीं पढ़ता। अब आ जाते हैं अपने टैब पर। इसको मैं इसमें से भी ओपन कर लेती हूँ। अब अगर टैब की बात करूं तो इसका डिजाइन और फिनिश सैमसंग की फ्लैगशिप एस सीरीज और एप्पल के आईपैड प्रो जैसा है और जिस प्राइस पर मुझे ये मिला है उस पर तो ये अनबीटेबल डील लग रही है। टैब पूरी तरह से मेटल बॉडी का है। इस टैब में कोई भी पार्ट प्लास्टिक का नहीं है। टैब के पीछे ही सैमसंग की ब्रांडिंग है और साथ ही एकेजी की भी ब्रांडिंग, तो इससे क्लियर हो जाता है कि यहाँ साउंड क्वालिटी अच्छी मिलने वाली है। बैक साइड में सिंगल कैमरा है जो 8 मेगापिक्सल का है। Tab S9 FE plus में डुअल कैमरा सेटअप है। साइड में ये पावर ऑन और ऑफ बटन जो कि फिंगरप्रिंट सेंसर का भी काम करता है और इसके नीचे volume up and down button और साथ में इसके नीचे दो माइक भी हैं। इसके टॉप साइड पर स्पीकर ग्रिल, माइक और ये माइक्रो एसडी कार्ड यूज करने के लिए स्लॉट, या फिर अगर 5G model लेंगे तो इसमें एक सिम और माइक्रो एसडी कार्ड दोनों यूज कर सकते हैं। इसके लेफ्ट साइड में कीबोर्ड अटैचमेंट के लिए पिन दिए गए हैं जिससे अभी मैं ये Keyboard Cover अटैच करके दिखा दूंगी। इसके बॉटम में स्पीकर ग्रिल है और टाइप सी पोर्ट है जो कि यूएसबी 2.0 है। अगर ये 3.0 होता तो डाटा ट्रांसफर स्पीड काफी अच्छी होती, लेकिन जब एप्पल नब्बे हजार के फोन में यूएसबी 2.0 दे सकता है तो सैमसंग के पास तो अच्छी खासी एक्सक्यूज है कि तीस हजार के टैब में यूएसबी 2.0 पूरा नहीं है। इसके फ्रंट में 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो कि सेंटर स्टेज को सपोर्ट करता है। टैब का मैंने सेटअप कर लिया है। इसके बेजल्स मुझे एप्पल आईपैड प्रो और सैमसंग की एस सीरीज जैसे ही लग रहे हैं।
टैब को यूज करने के टाइम पर ये बेजल्स बड़े नहीं लगेंगे, क्योंकि टैब को पकड़ने के लिए इतने बेजल्स तो चाहिए ही। ये टैब फेस अनलॉक को भी सपोर्ट करता है, तो यहाँ face unlock, fingerprint, pin, password, pattern सभी टैब को अनलॉक करने के फीचर्स मिल जाएंगे। इसके एस पेन को पीछे इस तरीके से मैग्नेटिकली अटैच कर सकते हैं और इसमें साइड में भी ये इस तरीके से अटैच हो जाएगा। मेन एस सीरीज में एस पेन को लगाने के लिए स्लॉट दिखता था, लेकिन यहाँ इसको प्लेन ही रखा गया है। इसकी डिस्प्ले 10.9 इंच की है, जो कि एक एलसीडी पैनल में है। यहाँ मैं एक पॉइंट पहले से ही क्लियर कर देती हूँ कि पैनल कोई सा भी हो, लेकिन इसकी डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये टैब एंड्रॉइड 13 पर बेस्ड वन you I 5.1 पर रन कर रहा है। साथ ही इसमें 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है और मैंने इस टैब को अभी तक जितना भी यूज किया है, ये टैब एकदम स्मूथली चल रहा है। तीस हजार की प्राइस में अगर ये एस पेन इंक्लूडेड मिल जाए तो ये एक बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। वैसे मैंने इस टैब को सैमसंग लाइव ऑफर के दिन ऑर्डर किया था और वो भी कॉर्पोरेट आईडी यूज करके। तो कॉर्पोरेट आईडी पर उस दिन मुझे इसका प्राइस तैतीस हजार रुपए शो कर रहा था और ये कीबोर्ड कवर उस दिन साथ में टू ट्रिपल नाइन का मिल रहा था। इसके अलावा चार हजार का एच डी एफ सी के कार्ड पर डिस्काउंट मिल गया और इसके अलावा मेरे कुछ अठारह सौ पॉइंट्स मेरे अकाउंट में अवेलेबल थे, तो वो भी मैंने रिडीम कर लिए। तो कुल मिलाकर ये टैब, एस पेन और कीबोर्ड कवर तीनों ही मुझे तीस हजार में मिल गए। और पर्सनली बताऊं, ये डील मुझे टैब ए नाइन प्लस वाली डील से भी ज्यादा बेटर लगी। वैसे टैब ए नाइन प्लस वाली वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप चाहें तो वो भी चेक कर सकते हैं। इस एस पेन को Samsung notes and good notes app में नोट राइटिंग के लिए यूज किया जा सकता है। इस टैब में सैमसंग के सारे ही फीचर देखने को मिल जाएंगे। इसे टाइप करने पे पाम रिजेक्शन का भी सपोर्ट है। ये पेन इस बटन को दबाने से एक इरेजर की तरह भी काम करता है, मतलब जो भी इस एस पेन के काम होते हैं इससे वो इजीली किए जा सकते हैं। जैसे नॉर्मली मल्टीपल ऐप्स ओपन करना और उन्हें क्लोज करना, इस एस पेन से हम सारे ही काम कर सकते हैं। मैं लौटकर इसके डिस्प्ले पर आती हूँ। यहाँ फोर के वीडियोस भी अच्छी क्वालिटी में देखने को मिल जाएंगे। साथ ही एक अच्छी क्वालिटी के डुअल स्टीरियो स्पीकर्स हैं, तो यहाँ साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। सैमसंग ने यहाँ एक्सिनोस 1380 प्रोसेसर यूज किया है, जो कि गैलेक्सी ए फिफ्टी फोर में भी था। ये प्रोसेसर चाहे फोन के लिए इतना पावरफुल या ऑप्टिमाइज्ड हो या ना हो, लेकिन इस टैब के लिए ये प्रोसेसर काफी पावरफुल एंड ऑप्टिमाइज्ड लग रहा है। इस टैब में मल्टीटास्किंग करने पर भी कोई इशू नहीं होने वाला। हम इजीली इसमें मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं। लेकिन इस टाइम में अगर मैं कभी वीडियो एडिटिंग करने की सोचूं तो वो मुझे अभी चेक करना पड़ेगा कि वीडियो एडिटिंग जैसे टास्क ये टैब अच्छे से कर पाएगा या नहीं। बैटरी यहाँ एट थाउजेंड एम एच की है और 45 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करती है, तो यहाँ बैटरी का तो कोई इशू नहीं होने वाला। इसका एवरेज स्क्रीन ऑन टाइम तो कुछ दिन यूज करके रिव्यू में ही बता पाऊंगी। अब अगर मैं इसके कीबोर्ड कवर की बात करूं तो ये कीबोर्ड कवर इस टैब की प्राइस और ज्यादा बढ़ा देता है, खास करके जिस प्राइस पर ये मिल गया है उसकी वजह से।
ये कीबोर्ड कवर भी काफी अच्छे से क्लोथ पैकेजिंग में पैक है। तो इस तरीके से ये दो पार्ट्स में हमें कवर मिलेगा। मैं इसे अटैच करके दिखाती हूँ। यहाँ जो कीबोर्ड पिन है उसके ऊपर हमें इसे अटैच करना है। ये काफी इजीली अटैच हो जाएगा। उसके बाद इसके बैक पार्ट को यहाँ ये एस पेन रखने के लिए अलग से पोजीशन दी गई है। कवर काफी अच्छे से टैब पे लग गया है। ये कीबोर्ड कवर इसके साथ अटैच करके प्रॉपर लैपटॉप की तरह काम करेगा। इसके पीछे एक स्टैंड है और इसको इस तरीके से अटैच करके अब ये एक मिनी लैपटॉप बन गया है। यहाँ सिर्फ कीबोर्ड कीज ही नहीं, ये ट्रैक पैड भी बहुत अच्छे से काम करता है। यहाँ इस ट्रैक पैड से लैपटॉप के सारे ही काम किए जा सकते हैं, चाहे लेफ्ट क्लिक हो या फिर राइट क्लिक, ये सब एकदम परफेक्टली काम करते हैं। यहाँ सैमसंग नोट्स में टाइपिंग करनी हो या फिर गुड नोट्स में, पेंसिल की जगह इससे टाइपिंग बहुत फास्ट रहेगी और इस टैब को डेस्क मोड में यूज करना तो और भी वैल्यू ऐड कर देता है। वैसे इन सब का डिटेल वीडियो मैं अलग से बनाऊंगी, क्योंकि इस टैब में खास करके डेस्क मोड में या फिर नोट्स में राइटिंग हो या फिर कीबोर्ड से, दोनों ही अलग-अलग वीडियो डिजर्व करते हैं। अब अगर कोई आईपैड से इसका कंपैरिजन करे तो आईपैड टेंथ जनरेशन लगभग चालीस हजार का है और उसके साथ ट्रैक पैड वाला कवर लेंगे तो वो भी लगभग बीस हजार का आएगा और अगर एप्पल पेंसिल भी अलग से खरीदनी पड़ी तो लगभग आठ हजार की आएगी। तो जहां मुझे ये पूरा सिस्टम तीस हजार का मिल गया, वहीं सेम सेटअप बनाने के लिए मुझे लगभग साठ से पैंसठ हजार रुपए खर्च करने पड़ेंगे। अब अगर किसी को क्लासेस अटेंड करनी हो, नोट्स प्रिपेयर करने हो या फिर ड्राइंग एंड पेंटिंग करनी हो तो ये सेटअप एक परफेक्ट वैल्यू प्रोवाइड करता है। तो जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बोला था, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको मेरी इस डील के बारे में पता होगा, क्योंकि मैंने इस डील के बारे में कम्युनिटी पर पोस्ट भी किया था। और मैं जो भी प्रोडक्ट परचेज करती हूँ, मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि उस प्रोडक्ट की बेस्ट डील के बारे में अपने सब्सक्राइबर के साथ शेयर कर सकूं। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दें, जिससे फ्यूचर में जो भी डील के बारे में मैं पोस्ट करूंगी आपको नोटिफिकेशन से पता चल जाएगा। मैं सब्सक्राइबर्स के लिए जेन्युइन रिव्यू बनाने के लिए और अपना चैनल ग्रो करने के लिए खुद ही सारे प्रोडक्ट परचेज करती हूँ। तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें और इस कीबोर्ड और टैब से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में पूछें, जिससे मैं रिव्यू वीडियो में सारे क्वेश्चन को कवर कर सकूं। Thank you.